लक्षे द्वीब 36 द्वीपों से मिलकर बना एक बहुत ही सुंदर द्वीब समूः है जो सभी द्वीबों को मिला कर भारत का एक किंदर प्रशाषित प्रदेश है लक्षद्वीप अपनी प्राकर्तिक सुंदर्ता और सफेद समुंदर तटो और मुंगा चटानों के लिए प्रसित है लक्षद्वीप के अग्ती द्वीप पर एक हवाई एड़ा भी बना हुआ है तो यह जानते हैं बटवारे के बाद कैसे पाकिस्तान के हिस्से में जाता जाता बचा लक्षद्वीप अभी देश को आजाद हुए एक महीना भी नहीं हुआ था कि पाकिस्तान के परधान मंतरी लियाकत अली भारत से पहले इस लक्षत हुए परियुद पोतों के साथ अपनी सेना भेज अपना अधिकार जमाने के बारे में योजना बनाने लगे लेकिन जैसे ही इसकी खबर भारत के ततकालिन ग्रह मंतरी सरदार वल्लब भाई पटेल को लगी तो उन्होंने भारत की सेना को वहां तिरंगा फेराने के लिए भेज दिया सेना ने इस बात को इतनी सक्ती से लिया कि कुछ ही समय बाद उन्होंने लक्षे द्वीप पर तिरंगा फेरा कर अपने अधिकार में ले लिया और थोड़े समय बाद पाकिस्तानी सेना वहां पहुची तो भारत का जंडा फेराता देख दवे पाव वहां से निकल लिये तो ऐसा था हमारे और लक्षे द्वीप का इतिहास इसे तरह वीडियो देखने के लिए हमारे फेस्बूक और यूट्यूब चैनल इसमाचार को फॉलो जरूर करें धन्यवाद